नमस्ते दोस्तों स्वागत है आपसे ब्लोग को क्लासी मार्केट में तो चलिए देखते हैं कल यानि की एक्सपारी की दिन हमारा निट्टी बेंट में क्या लेवल रहना चाहिए एंड क्या ट्रेडिंग प्लान है चाहिए दोस्तों बहुत कुछ इस वीडियो में सीखने बा दोस्तों ये तो हमारे वीडियो का golden part रहता है कल जैसे हम analysis किये थी market उपर जाएगा बोलके उपर गया कि नहीं बोलिए मैंने clearly बोला था call writer भागे है आज उपर market जाएगा बिल्कुल market उपर गया तो यार वीडियो को like तो कर दो कल के लिए जिन लोगों ने वीडियो देखा फ्री में सब कुछ देता हूँ जो लेबल दिया था आप दिख सकते हैं 20,000 profit 18,000 profit 16,000 profit फ्री में और क्या चाहिए 17,000 profit 7,000 profit अब clear cut दिख सकते हैं market open and से पहले एक ही लेबल दिया था 33,300 break and sustain and buy इतना ही बोला था उसके बाद आप दिख सकते हैं फ्री में off suspension का analysis करके दिया थ clear cut बोला था दोनों level पे call letter भरबर के बेठे हैं break किया तो उपर जाएगा clear cut लिखा था upside move बोल के और क्या चाहिए दोस्तों उसके बाद आप दिख सकते हैं जो level दिया था 33,300 का level जैसे ही break या sustain किया clear cut 600 point का momentum like बनता है subscribe बनता है यार चैनल को आप लोग भूल जाते हैं and दो देखिए miss मत कीजिए call या फिर put hold करके गया है तो ये वीडियो आपके लिए है फिर अगर आपने put hold क्या है average क्या है तो ये वीडियो आपके लिए है जरूर देखिए कल के दिन आप get करेंगे या फिर hold करेंगे सब कुछ बताऊंगा ठीक है चले शुरू करते हैं दोस्तों निप्टी से सिंपल सी बात है पहले निप्टी का हम price section की हिसाफ से analysis करेंगे उसके बाद option chain पर चले जाएंगे निप्टी को हम कल buy कप कर सकते हैं देखिए दोस्तों कल के दिन अगर gap up है फिर flat up नहीं हुआ 16,454 के उपर अगर निकलना चालू कर दिया निप्टी गेरेंट सिंपल सी बात हैं आपको clear cut दिखाई दे रहा है कि भाई ये जो 16,454 का level है ये जो क्या है कि अच्छा कासा एक support जोन था point आपको mind में क्लिक हो रहा हैं दोस्तों ओके ये एक support था 16,454 का level यहीं support दोस्तों जब market ने again touch किया तो क्या बना again resistance की जैसा काम किया तो simple सी बात है ये एक support था ये एक resistance था तो again अगर आप देखो दोस्तों तो कल के दिन यही 16,454 का level इसी place में resistance की जैसा ही काम करेगा अगर इसके ऊपर तल निटी निकलना चालू करता है तो आपको upside का momentum देखने को मिलेगा 100-200 point का तो पका upside का momentum देखने को मिलेगा तो clear हो गया ओके कल अग करना चाहिए ठीक है sell काप करेंगे देखी दोस्तों selling के लिए ना कल के दिन फ्लेटे भी थोड़ा gap down अपनी होना चाहिए उसके बाद अगर 16,259 level अगर break किया इसके नीचे price section लगने लगने लग गया तो आप sell कर सकते हैं इसके पीछे region क्या है देखी दोस्तों बहुत simple सा region है निप्टी को अगर आप देखो open हुआ उपर गया थोड़ा pullback मारा यहाँ पे एक छोटा सा resistance क्रिट किया फिर इस resistance को break कर दिया यहाँ पे फिर pullback मारा और यहाँ से buyer activate होके उपर लेके निप्टी को गये तो simple सी बात है यह जो point है दोस्तों इसको आप notice कीजिए तो यह पे buyer activate है अगर इसके नीचे का निप्टी आना चालू कर देता है तो ही आपको selling pressure देखने को मिलेगा तो simple सी बात है selling का clear हो गया कि हाँ भाई यह आज का दिन का एक छोटा सा support है इसके नीचे आता है तो मैं sell करूँगा उपर तो मैं आपको important region के साथ बता दिया कि उपर का level break के हमें buy करूँगा clear हो गया दोस्तों अब चलिए देख लेता है option chain के हिसाब से क्या दिखाई दे रहा है देखे दोस्तों अब आप चुके हम nifty के option chain पे यह हमारा call writer है यह हमारा put writer है अब देख लेते है call writer का क्या हालत हो चुका है देखे दोस्तों call writer जो हमारा हमें सब resistance create करते हैं और बहुँ चाहते हैं कि आर हमना मार्केट को नीचे ही रखें बोलके अगर आप देखो दोस्तों तो call writer अगर आप nifty को देखो तो closing जाए 16,366 के आस पास अगर आप call writer को देखो तो 16,400 पे अगर आप call writer देखें दोस्तों तो 5,00,000 ब्लस call writer अगर आप put writer को देखो तो मुझे बोलने की जुरत नहीं है दोस्तों आप पावार देख सकते हैं 25,00,000 put writer 22,00,000 put writer 20,00,000 put writer मतलब 20,00,000 से तो कमी नहीं है put writer तो simple सी बात है put writer strong support provide कर रहे है call writer डर रहे है तो simple सी बात है उपर की तरब कल भी chance है break किया अच्छा कासा upside का momentum देखने को मिल सकता है हर एक downside के level पे दोस्तों अच्छा कासा put writer बेठे है तो put writer जो है कल support provide करेंगे तो upside का move होना possible है simple सा बात है clear होगी आप चलिए देख लेते है bank nifty में क्या कर सकते हैं देखे दोस्तों bank nifty को भी price section की सबसे पहरे analysis कर लेते हैं ठीक है अगर कल के दिन दोस्तों bank nifty flat अपिर थोड़ा सा gap up opening हुआ है फिर flat अपिर gap down अपनी हुआ 34,018 break करते हैं आपको buy करना पड़ेगा अच्छा खासा upside का momentum देखने को हमें मिल सकता है इसके पीछी region क्या है देखें दोस्तों 34,018 इसके पीछी region में आपको समझाता हूँ वीडियो को अब थोड़ा बड़ा होगा प्लीज देख लीजे थोड़ा adjust करके देखें दोस्तों 34,018 का level मैंने बताया यह जो level है दोस्तों यह पहली क्या था बेंक निप्टी ने ब्रेक किया और एगेन आज के दिन वहीं support zone के आसपास closing जा है जो की बन चुका है अभी resistance तो simple सी बात है कल के दिन अगर फ्लेट एफिट थोड़ा सा gap down उपनी होगे जैसे यही जो resistance को ब्रेक करता है और वेसे भी 34,000 एक round level है अच्छा खासा अपसेड का momentum देखने को मिलेगा आपका target 300 point का clear cut रहना चाहिए दोस्तो ब्रेक किया बिंदा सा buy करना 34,000 options जिनगी साब से देखेंगे ब्रेक किया इसके उपर आप buy कर सकते है 34,321 आपका target रखना चाहिए ये एक resistance बनेगा और इसके उपर अगर निकलना चालू करता है तो तो आपका और 500 point का भी momentum देखने को मिल सकता है तो simple सा concept दोस्तों clear हो गया अब चलिए देखते हैं बेंक इनिप्टी को sell cup करना है बाइन का समझ में आ गया 34,001 region आपको मैं समझा दिया पहला support था कल के लिए resistance बनेगा अब sell cup कर सकते हैं देखी दोस्तों selling के लिए अभी market थोड़ा नहीं दिख रहा है कल के दिन अगर gap down अपनी होके 33,300 के नीचे आना चालू करता है तो ही आपको selling के बारे में सोचना है नहीं तो सोचना भी नहीं है क्योंकि दो 33,300 का जो level ने आप देख सकते हैं अच्छा कासा एक resistance zone था आप clear कर देख सकते हैं यहाँ पर दो बार market ने halt किया finally आज breakout दिया, retest किया फिर उपर जाना चालू कर दिया तो कल के दिन अगर यहाँ तक निकलता भी है आता भी है market यहाँ से हम buying के बारे में ही सोचेंगे यह जो resistance है यह support की यहसा काम करेगा हाँ इसके नीचे जाता है आप आराम से sell कर सकते हैं तो point clear हो गया कि 33,300 के नीचे मुझे sell करना है उपर का मैंने आपको बता दिया चलिए देख लेते हैं options जिनके इसाब से क्या नजर आ रहा है यह हमारा call writer, यह हमारा put writer, call writer हमारा हमें सा resistance के रेट करते हैं और put writer support call writer को अगर आप देखो कि दोस्टों तो 34,000 का जो label है जो हमारे लिए कलके लिए resistance है यहाँ पर आप देख सकते हैं 3,000,000 प्लस call writer ही आज के दिन एड हुए इतना confidence एगेन नजर नहीं आ रहा है call writer सिर्फ और सिर्फ तीन लाग call writer एड हुए है बहुँ चार है कि आर मार्केट कल इसके नीचे रहे 34,000 बो भी एक round level है और इसके उपर अगर आप देखो तो strength नजर नहीं आ रहा है सिर्फ और सिर्फ दो लाग, वान लाग something call writer बेठ है बट दोस्तों put writer को अगर आप देखोगे यहाँ पर भर भर के put writer पड़े है आप देख सकते है हर एक level पर 3,00 लाग, 2,00, 2,00, 9,00 तो मुझे बोलने की ज्रूत नहीं आपको clear cut पता चल रहा है तो कल की दिन market एगेण upside का move करने का possibility है तो दौस्तों इसके उपर निकलता है डेफिनिटले आप buy कर सकते हैं 34,000 के उपर क्योंकि समझा दिया कॉल रेटर कमजो और लजर आ रहा है तो इसके उपर निकलता है तो अच्छा खासा अफसेट का मोमेंटम देखने को मिल सकता है अब ही जाके फ्री बाले टेली ग्लाम चैनल क्लासी मार्केट पर आप जोईन हो जाएए एक्सपारी स्पेसियाल में लेबल देने बाला हूँ दोस्तों एंड एंड अपने ममी पापा को बहुत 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 सारे प्यार दीजिए उनका क्यार कीजिए वीडियो में कमेंट कर दीजिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए बेल आइकन को पेस कर लीजिए चले दोस्तों मिलते हैं कल के दिन थेंक्यू सो मट टेक क्यार बाय और सी यू